प्रदेश सरकार दिवाली पर सुरक्षा व्यवस्था को लेकर सजग है। प्रदेश के पुलिस महानिदेशक प्रशांत कुमार ने सोमवार को निर्देश दिए हैं कि धनतेरस पर देर रात तक बाजारों में भीड़ के लिहाज से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जाएं। सादी वर्दी में महिलाएं एवं पुलिसकर्मियों की ड्यूटी लगाई जाए। बाजारों में एंटी रोमियो स्क्वाड को भी सक्रिय रखा जाए। पुलिस महानिदेशक डीजीपी प्रशांत कुमार ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मातहतों को निर्देश देते हुए कहा कि वरिष्ठ पुलिस अधिकारी अधिक से अधिक संख्या में पुलिस फोर्स के साथ पैदल गश्त करें। पूर्व घटित घटनाओं को ध्यान में रखते हुए हॉटस्पॉट चिन्हित कर पिकेट ड्यूटी और यूपी 112 वाहनों को व्यवस्था में लगाया जाए। पुलिस अधिकारी छोटी से छोटी सूचनाओं को गंभीरता से लें। थाना प्रभारियों को स्वयं मौके पर पहुंचकर विवादों को हल करने एवं संवेदनशीलता को समाप्त करने के लिए प्रभावी उपाय करें। जनपदों में पुलिस लाइन में मौजूद पुलिसकर्मियों की टीम बनाकर उन्हें क्यूआरटी के रूप रखें। डीजीपी ने कहा कि विस्फोटक पदार्थ, पटाखा विक्रेताओं के लाइसेंस धारकों की सूची थानावार बना ली जाए। पटाखों की दुकानों व गोदामों को आबादी वाले क्षेत्रों से दूर रखें। साथ ही पर्याप्त संख्या में अग्निशमन यंत्रों की व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। फायर ब्रिगेड कर्मी सातों दिन 24 घंटे अलर्ट मोड पर रहें। डीजीपी ने अपने निर्देश में कहा कि त्योहार को देखते हुए रेलवे स्टेशन, बस अड्डे, बाजार, मनोरंजन स्थल, पार्क, मल्टीप्लेक्स आदि स्थानों पर चेकिंग की जाए। जनपदों में शांति व्यवस्था को बनाए रखने एवं शांतिपूर्ण त्योहार मनाने के उद्देश्य से धर्मगुरुओं, पीस कमेटी, संभ्रांत नागरिकों एवं डिजिटल वॉलंटियर्स को सक्रिय रखा जाए। सोशल मीडिया प्लेटफार्मों की सघन मॉनिटरिंग की जाए।